हेलो दोस्तों, welcome to Shashank Vishwakarma academy. और आज की वीडियो में हम लोग BEd 4th Sem का पेपर नंबर फर्स्ट देखेंगे, जिसका नाम है भारत में शिक्षा प्रणाली का विकास एवं इसकी चुनौतियाँ। ठीक है, तो दो हम लोग चैप्टर देख चुके थे, चैप्टर फर्स्ट एंड सेकंड, और आज हम लोग देखेंगे चैप्टर थर्ड। ठीक है, और चैप्टर थर्ड का नाम है बौद्ध काल। ठीक, तो इसके कुछ हम लोग इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में इससे आज आ सकते हैं क्वेश्चंस। और इससे पहले कि मैं आज एक वीडियो अपलोड करूंगा, थोड़ा सा एक घटना हुई थी हमारे पास में, हमारे घर के पास में, वही एक किलोमीटर दूर में। तो उस वीडियो को आप लोग देखिएगा और बताइए, बताइएगा कि इस पे हम लोग क्या कर सकते हैं। ठीक है, आसपास, क्योंकि ये समाज से रिलेटेड रहेगा तो हाँ, ज़रूरी भी है और हम लोग को जानना भी चाहिए कि क्या कैसे हम लोग करें कि आगे हम लोग को ऐसा कुछ ना देखने को मिले। ठीक है, चलिए पहले हम लोग आज का ये वीडियो कंप्लीट करते हैं। तो इस पे पहला क्वेश्चन इस पे दिया गया है, बौद्ध काल का समय माना जाता है। अब बताना है इस पे कि बौद्ध काल का समय कब से कब तक की माना जाता है। तो 500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व है, 600 से 1200 ईसा पूर्व है, 1000 से 1500 ईसा पूर्व है और 400 से 800 ईसा पूर्व है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका आंसर है 600 से 1200 ईसा पूर्व। सेकंड क्वेश्चन दिया गया, महात्मा गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, कब हुआ था? तो 563 ईसा पूर्व में, या फिर 463 ईसा पूर्व, 460 ईसा पूर्व, या फिर 483 ईसा पूर्व। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन से 563 ईसा पूर्व में हुआ था इनका जन्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री, और इस पे दिया गया है महात्मा गौतम बुद्ध का कार्यकाल माना जाता है, कब से कब तक की इनका कार्यकाल माना जाता है? तो पहले ऑप्शन में दिया गया है 560 ईसा पूर्व से 463 ईसा पूर्व, 563 ईसा पूर्व से 483 ईसा पूर्व तक, या फिर 460 ईसा पूर्व से 463 ईसा पूर्व तक, या फिर 483 ईसा पूर्व से 363 ईसा पूर्व। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन से 563 से लेके 483 ईसा पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसमें दिया गया है गौतम बुद्ध ने मोक्ष की प्राप्ति का साधन बताया है, बताया है क्या बताया है? तो पहले वाले ऑप्शन में दिया गया है ज्ञान प्राप्ति, अहिंसा, सदाचार एवं पवित्र जीवन को, या फिर अहिंसा, कर्मकांड और बाह्य आडंबर को, या फिर ए और बी दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन से ज्ञान प्राप्ति, अहिंसा, सदाचार एवं पवित्र जीवन को। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इस पे दिया गया है बौद्ध शिक्षा उचित रूप से विचार किए जाने पर प्राचीन हिंदू अथवा ब्राह्मणीय शिक्षा प्रणाली का केवल एक रूप है। यह कथन है, किसने बोला है ये इस कथन को? तो पहले वाले ऑप्शन में दिया गया है केई का, या फिर डॉक्टर अल्तेकर का, या फिर डॉक्टर मुखर्जी का, या फिर हेनसांग का। तो इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर मुखर्जी का ये कथन है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन इस पे दिया गया है बौद्ध शिक्षा पूर्णतः मठों से संबंधित थी और उन लोगों के लिए उद्दिष्ट थी जो संघ में प्रवेश करते थे अथवा प्रवेश का उद्देश्य भी रखते थे। यह कथन किसका है? दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कथन वाले। तो पहले वाले ऑप्शन में दिया गया है डॉक्टर मुखर्जी का, डॉक्टर अल, अल तेकर का, या फिर केई का, या फिर हेनसांग का। और इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर अल तेकर का है ये कथन। और देखिए ये दोनों क्वेश्चंस तो आप मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर एक बार फिर से देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, और इस पर दिया गया मठों में किस धर्म की शिक्षा दी जाती है? पहले वाले ऑप्शन में दिया गया वैदिक धर्म, या फिर बौद्ध धर्म, या फिर हिंदू, या फिर इनमें इनमें सभी की। तो याद रखिएगा मठों में दी जाती है बौद्ध धर्म की शिक्षा। नेक्स्ट है बौद्ध धर्म में बल दिया गया, तो पहला ऑप्शन दिया गया है ज्ञान पर, या फिर निर्वाण प्राप्ति पर, या फिर कठोर वर्ण व्यवस्था पर, या फिर शिक्षा पर। और इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन से निर्वाण प्राप्ति पर, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, और इसमें दिया गया है महात्मा गौतम बुद्ध के अनुसार निर्वाण का अर्थ है। तो पहला वाले ऑप्शन में दिया गया सुख की प्राप्ति, चिंतन समाप्ति और इच्छाओं की समाप्ति, या फिर इच्छाओं की प्राप्ति। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन से इच्छाओं की प्राप्ति। फिर क्वेश्चन नंबर टेन है और इस पर दिया गया है महात्मा गौतम बुद्ध ने कितने आर्य सत्य बताए हैं? तो दो, चार, छः, पाँच। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, चार बताए हैं, ठीक है। और ये वीडियो हमारा थर्ड है, ध्यान दें, और जिन्होंने पहले वीडियो नहीं देखे हैं उनको भी देख लें, जिससे कि आप लोग को कुछ क्वेश्चन याद होते जाएं। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन दिए गया है और इस पे दिया है कि महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया, कहाँ पे दिया था? तो पहले वाले ऑप्शन में है बोध गया में, मठों में, सारनाथ में, या फिर शिक्षा केंद्रों में।
तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, सारनाथ में दिया था इन्होंने। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बौद्ध शिक्षा प्रणाली पर नियंत्रण होता था। तो पहले वाले ऑप्शन में दिया गया बौद्ध भिक्षुओं का, बौद्ध संघों का नियंत्रण, बौद्ध धर्म का या फिर व्यक्ति विशेष का। और इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, बौद्ध संघों का निर्माण नियंत्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर थर्टीन और इसमें है बौद्धकालीन शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य था। तो पहले वाले ऑप्शन में दिया गया बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करना, धर्म ग्रंथों का पठन, ध्यान, मनन करना और आध्यात्मिक एवं सुधार्मिक भावनाओं का विकास करना, उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से, तीनों ऑप्शन इसके सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने सांसारिक दुखों का कारण किसको माना है? अज्ञानता को या फिर आध्यात्मिकता को या फिर ज्ञान को या फिर चरित्र को। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, अज्ञानता को माना है इन्होंने। या देखिए ये कुछ कुछ जो छोटे छोटे पॉइंट्स है ना, इसको आप लोग वन लाइनर में या तो लिख लीजिए या तो ऐसे ही इसको याद कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपको लिखने में भी सहायता करेगा, ठीक है। और अगर शॉर्ट क्वेश्चन आता है तो उस पर भी तो सहायता करेगा ही करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो इस पहला वाला ऑप्शन में दिया गया है धनोपार्जन करना, निर्वाण करना और निर्वाण प्राप्त करना, बौद्ध धर्म का प्रचार करना या इनमें से सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और इसमें दिया गया है बौद्ध शिक्षा प्रणाली थी व्यक्ति प्रधान, धर्म प्रधान, समुदाय प्रधान या फिर जाति प्रधान। तो इसका आंसर हो जाएगा समुदाय प्रधान। नेक्स्ट है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, किसने करी थी? रामपाल ने, कुमार गुप्त ने या फिर राजा धर्मपाल ने या फिर मैत्रक वंशी भट्टा भट्टारकर ने। तो इसका आंसर हो जाएगा राजा धर्मपाल ने। क्वेश्चन नंबर 18 और इसमें दिया गया है बौद्ध काल में शिक्षा दी जाती थी। तो ये देखिए इजी क्वेश्चन है और रिपीटेड भी है। तो पहले वाले क्वेश्चन में दिया गया है, ऑप्शन में दिया गया है गुरुकुल में, मठों एवं से विहारों में, मकतब व मदरसों में या फिर विश्व भारती में। तो इसका आंसर बी हो जाएगा मठों एवं से विहारों में। फिर है क्वेश्चन नंबर 19 और इस पर दिया गया उपसंपदा संस्कार होता था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वैदिक काल में, फिर है बौद्ध काल में, मुस्लिम काल में और इनमें से कोई नहीं।
तो उपसंपदा जो संस्कार है वो बौद्ध काल में होता था। नेक्स्ट है, बौद्ध काल में विभिन्न विषयों के विशेषज्ञ होते थे जिन्हें कहा जाता था। तो पहले वाले ऑप्शन में शिक्षक है, उपाध्याय है, विद्वान है, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपाध्याय। ठीक है, तो उपाध्याय अभी सरनेम भी है, कुछ आप लोग जानते भी होंगे कि उपाध्याय एक सरनेम भी है, तो उनको ही क्या है, बट ये पुराने जब हमारा बौद्ध काल था तो उस पर क्या बोलता, जो विषयों के विशेषज्ञ होते थे उनको भी क्या बोला जाता था, उपाध्याय बोला जाता था। ठीक है, तो ये हमारा जो चैप्टर थर्ड है फोर्थ सेमेस्टर फर्स्ट पेपर का, उसको हम लोगों ने आज कंप्लीट करा। ठीक है, तो इससे आप लोग नोट्स बना सकते हैं और बाकी हम लोग डिस्कस जो हमारा डीपली होगा वो हम लोग बाद में करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एमसीक्यू देख रहे हैं क्योंकि जिससे कि हमारा हर एक चैप्टर क्लियर हो जाए कि हाँ ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, बाकी हम लोग क्लास में तो करते ही हैं वैसे भी अलग अलग। अगर एमसीक्यू देखिए अभी भी डिस्कस हो रहा है कि एमसीक्यू होना है कि सब्जेक्टिव होना है, तो वो थोड़ा सा अभी क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर बोला गया था कि सब्जेक्टिव होगा बट वो हुआ नहीं था। ठीक है, तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, जैसा भी होगा नोटिस तो आ ही जाएगी। ठीक है, चलिए हम लोग मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में और कोशिश करेंगे इसको जल्दी से ख़त्म करके हम लोग दूसरी बुक्स भी देखें। ठीक, क्योंकि इस बार सिलेबस है काफ़ी, चार बुक्स हैं ये तो पता ही है आप लोगों को, और दो महीने का अप्रॉक्स टाइम मान के चलिए क्योंकि मई चल ही रहा है, जून हो सकता है जून लास्ट में हो जाए या फिर जुलाई फर्स्ट वीक तक की एग्ज़ाम हो सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।